सब्सक्राइब करें CGPSC ADDA चैनल को for all government jobs related updates और साइड में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है और आज इस वीडियो में हम दोस्तों CGPSC PRE 2019 जो है उसका एक्सपेक्टेड CUTOFF देखने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को मैं अभी फिलहाल नहीं बनाने वाला था क्योंकि मेरा ये उद्देश्य था कि जब इसका अमेंडेड आंसर आ जाए उसके बाद मैं इस पर वीडियो बनाऊं, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ क्योंकि जो मेरे और वीडियोस जो मैं डालता हूँ अपने चैनल पर उसके नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि सर मैं क्वालिफाई हो रहा हूँ कि नहीं। कैंडिडेट्स जो है अपना मार्क्स शेयर करते हैं मुझसे जो उनका आ रहा है कैलकुलेशन के बाद, तो वो मुझे शेयर करके ये पूछते हैं कि मैं क्वालिफाई हो रहा हूँ कि नहीं। तो दोस्तों इस पर मुझे लगा कि एक वीडियो मुझे बना ही देना चाहिए जो कि दोस्तों एक आसपास का फिगर होगा, क्योंकि एग्जैक्ट फिगर जो है वो कोई भी नहीं जानता है जिन्होंने भी वीडियो बनाया है अब तक। तो दोस्तों मैं आपको एग्जैक्ट जो फिगर है उसकी कोई गारंटी नहीं देता, लेकिन मैं आपको ये जरूर बता देता हूँ जो मेरा CUTOFF का जो फिगर होगा वो आसपास का जरूर होगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए।
जैसे कि दोस्तों आपको पता ही होगा, सबसे पहले जब एग्जाम होता है उसके एक वीक के पश्चात जो है इसका मॉडल आंसर जारी कर दिया जाता है आयोग के द्वारा, और मॉडल आंसर में भी कई प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो अलग-अलग लिए जाते हैं, जिसके लिए एक दावा आपत्ति का ऑप्शन दिया गया है, छात्र उसमें अप्लाई करते हैं और उसके पश्चात जो है अमेंडेड आंसर आता है। लेकिन अमेंडेड आंसर में भी कई ऐसे प्रश्न होते हैं जिसके उत्तर जो है आयोग द्वारा कुछ अलग ही लिया जाता है और साथ ही साथ कई क्वेश्चंस जो है उनको विलोपित भी कर दिया जाता है। तो दोस्तों जो मॉडल आंसर है और अमेंडेड आंसर है उनके मार्क्स में वेरिएशन जो आता है उसका एनालिसिस करने के पश्चात मैंने इस एक्सपेक्टेड CUTOFF को तैयार किया है। सबसे पहले दोस्तों अभी आप स्क्रीन में देख रहे होंगे कि प्रारंभिक परीक्षा की तिथि जो कि थी 9 फरवरी 2020 को, और मुख्य परीक्षा की तिथि अब तक जो अनाउंस्ड है वो है 17, 18, 19 और 20 जून 2020। लेकिन दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा यह डेट लगभग फिक्स हो चुका है कि एक्सटेंड होने वाला है, आपका मेंस का डेट जो है पोस्टपोन्ड होगा, क्योंकि अभी तक जो है प्री के पेपर जो है चेक होने शुरू नहीं हुए हैं। इसके पश्चात रिजल्ट आना है, फिर जो है मेंस का एग्जाम शुरू होगा। तो इसके लिए आपके पास बहुत समय है। दोस्तों आप लोग ये सब में अपना समय व्यर्थ मत कीजिए कि आप पास हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। आप ये सोचिए कि अगर आप तैयारी करते हैं, बाई चांस आपका सिलेक्शन नहीं भी होता है तो आपका तैयारी वेस्ट नहीं जाने वाला है। तो अपनी तैयारी जारी रखें और पूरा जूझ के मेहनत कीजिए। अब देखिए दोस्तों जो कुल पदों की संख्या थी इस बार वो है 242। और देखिए जो मुख्य परीक्षा है उसके लिए जो छात्रों को बुलाया जाएगा यानी कि जो क्वालिफाई करेंगे वो है जो कुल पद निकलते हैं उसके 15 गुना, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा दो सौ बयालीस इंटू पंद्रह बराबर तीन हज़ार छः सौ तीस छात्र जो है वो मेंस के लिए क्वालिफाई करेंगे आगे। अब दोस्तों नेगेटिव मार्किंग का देख लेते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा कि अब जो है प्रत्येक गलत उत्तर पर एक बटा तीन मार्क्स नेगेटिव मार्किंग के रूप में काट लिया जाता है, और जबकि मैं मार्किंग की बात करूं तो प्रत्येक सही उत्तर पर आपको 2 मार्क्स दिया जाता है।
अब दोस्तों मार्किंग पैटर्न के बारे में देख लेते हैं। ये एक एग्जाम्पल के तौर में मैं बताता हूँ। मान लीजिए डेढ़ सौ प्रश्न है कुल मिलाकर प्रश्न पत्र में और उसमें आपने अटेम्प्ट किया है एक सौ तीस, जिसमें से करेक्ट है आपके एक सौ पंद्रह और गलत है पंद्रह। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो नीचे कैलकुलेशन किया गया है, ये जो एक सौ पंद्रह है वो आपके सही प्रश्न है जिसका आपने सही उत्तर दिया है। इसको हम लोग दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि आपको पता ही होगा प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको दो मार्क्स अवार्ड किया जाता है। माइनस करेंगे, ब्रैकेट के अंदर देखिए पंद्रह किया है मैंने, यहाँ पे जो पंद्रह है वो है आपने जितने प्रश्न गलत किए हैं, इंटू टू कर देंगे फिर से और ब्रैकेट बंद करके इंटू एक बटा तीन करेंगे। यहाँ पे एक बटा तीन इसलिए किया क्योंकि आपको पता ही होगा अब नेगेटिव मार्किंग जो है वह एक बटा तीन कर दिया गया है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर जो आपकी मार्किंग आ रही है आगे देख लीजिए दो सौ बीस। तो दोस्तों आपको मार्किंग जो है इसी तरीके से करना है और आपका जितना भी बन रहा है वो मार्क देखना पड़ेगा आपको। चलिए दोस्तों अब अलग अलग कैटेगरी के जो एक्सपेक्टेड CUTOFF बन रहे हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जनरल की बात कर लें तो यहाँ पे मेल के लिए जो CUTOFF बन रहा है वो है एक सौ अट्ठाईस से एक सौ तैंतीस, जबकि फीमेल के लिए एक सौ तेईस से लेकर एक सौ अट्ठाईस तक जा रहा है।
चलिए अब ओबीसी के लिए जो एक्सपेक्टेड CUTOFF है वो देख लेते हैं। यहाँ ओबीसी मेल जो है उसके लिए है 125 से 130 तक, जबकि फीमेल के लिए है 120 से लेकर 125 तक। अब एससी के लिए देख लेते हैं, जो एससी मेल है उनके लिए है 110 से लेकर 115, जबकि एससी फीमेल के लिए है 105 से लेकर 110 तक। अब एसटी के लिए एक्सपेक्टेड CUTOFF देख लेते हैं। यहाँ एसटी मेल के लिए जो है वो है 107 से लेकर 112 तक, जबकि एसटी फीमेल के लिए है 110 से लेकर 107 तक। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने एक एक्सपेक्टेड CUTOFF आपको देने की कोशिश की है और मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.